Welcome दोस्तों, हमारे चैनल आओ सीखो कुछ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम लोग मोबाइल के थ्रू आधार को किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, वह भी न्यू ट्रिक से। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको यूट्यूब में यह सर्च मारते होंगे तो बहुत सारा इसके रिकॉर्डिंग वीडियो आता होगा, जिसे आप फेस लॉक के थ्रू और आधार का ऑफिशियल साइट में जाके आपको Aadhar card download कर सकते हैं। लेकिन इससे हट के मैं एक आपको एक न्यू ट्रिक बताऊंगा जिससे आप Aadhar card download कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा। दोस्तों प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे एम आधार लिख के सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद देखिए दोस्तों, इस तरह से आपके मोबाइल में एक एम आधार का ऐप आ जाएगा, तो इसे ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये कुछ टाइम लेगा सर्च होने में। मैंने एम आधार पहले या अकाउंट लॉगिन करके रखा है, इसका रिकॉर्ड पहले मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, समझे दोस्तों। तो आप उससे देखकर आप अपना इसमें एम आधार में लॉगिन हो जाइएगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको नीचे साइड में फर्स्ट ही ऑप्शन में डाउनलोडिंग आधार का ऑप्शन मिल रहा है, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है आधार नंबर, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद नीचे साइड में आपको एक कैप्चा कोड आपको डालना पड़ेगा जो ऊपर साइड में है, तो आप वो कैप्चा कोड यहाँ पे डाल दीजिएगा और रिक्वेस्ट ओ टी पी में आप क्लिक कर दीजिएगा। ओ टी पी में क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो आपका यहाँ पे आ जाएगा और वह ओ टी पी आप डाल दीजिएगा। डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऐसा पेज ओपन होगा जिसमें आपको आपको बताएगा कि आपका जो आधार है उसे पी डी एफ फाइल में डाउनलोड होगा, लेकिन उसे आप पासवर्ड में डालकर उसे ओपन करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन हुआ। तो यहाँ पे नीचे साइड में आपको यहाँ पे लिखा होगा कि देखिए यहाँ पे कि आपके नाम, जो आपका फर्स्ट नेम है और आपका डेट ऑफ बर्थ जो ईयर है, जैसे दो हज़ार दो, तो दो हज़ार दो डालने के बाद कैपिटल में अपना नाम और दो हज़ार दो डालने का। तो देखिए मैं यहाँ पे एक डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे ओपन का ऑप्शन मिल रहा है, तो इसे मैं क्लिक कर दूँगा। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा। जैसे देखिए यहाँ पे मुझे पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल दे रहा हूँ।
अपना नाम और यहाँ पे अपना ईयर डाल दे देता हूँ दोस्तों। उसके बाद ओपन को मैं क्लिक कर देता हूँ। इस तरह से आप आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यह आपको दिखा नहीं सकता सिक्योरिटी की वजह से। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे ऊपर साइड में आपको थ्री डॉट आपको दिख रहा होगा, तो इसमें आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद इसे सेंड ऑप्शन आपको मिल रहा है, सेंड फाइल, तो आप इसे क्लिक करके अपना फाइल में भेज ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मोबाइल के फाइल में। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसे प्रिंट करके आप निकाल भी सकते हैं। इस तरह से आप आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यह भी एक एकदम सिंपल सा ट्रिक है दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही। हमारा जानकारी आपको अच्छा लगे दोस्तों तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।